पौने 6 एकड़ प्लस रोड करके लोगे तो 6 एकड़ जगा है यह वाटर पॉंड आपको दिख रहा है यह गर्मी का वीडियो है आप आजू बाजू देख सकते हो पूरा सुका हुआ है मतलब समर वेकेशन 27 में का यह वीडियो है आप गास भी देखते हो पूरी सुकी हुई है तो गर्मी में भी यह पानी चालू रहता है सामने देखिए वह फामाउस है और यह भी दोनों दो फामाउस के बीच में इन्होंने मस्त यह वाटर पॉंड बनाया हुआ है जो एक पारिक भी दिखाना चाहरा था मगर यह दिख नहीं पाया क्लियरली 27 में का यह डेट था में के सीजन का है आप गास वकर देखके भी आइडिया आजागा कि के समर्क सीजन का ही वीडियो है यह पाटी आये थे हमारे इदर तो यह जगा पूरी की पूरी डेवलोप्ट है व वॉकिंग डिस्टेंस है मगर मैं अभी वो रोड वगरा भी एक्वाइर करके आपको दूंगा इसको यह जगा का सबसे स्पेशलेटी यह वोटर पांड है और 12 मंथ यह वोटर चालू रहता है क्योंकर खराडे डैम है उपर और यह खराडे गाउं में आती है शापुर ता लाइन लगा आया हुआ है पूरा कि यह पोल लगी हुई जो प्रॉपर्टी है अपनी प्रॉपर्टी स्टार्ट होती है यह पीछे वाला अगर आपने को और जगा बढ़ाना है तो भी आपन बढ़ा सकते है यह आपको जगा का दिखाराओ को कैसा टेबल लेंड पूरी जगा है वो उदर से पोल से लेके से पोल गुम गया तो इदर से पोल के इदर से पूरी जगा शूरू होती है असंगाउ स्टेशन और कसारा स्टेशन के बीच में यह जगा आती है हाडली 20 से पच्छी में लगता है बाजू में जेन मंदीर, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, बैंक तीन किलोमेटर का तो बड़ा मार्किट है और सबसे बड़ा प्लस मेंट और इसका है कि इदर रडी मैंगो आ चुके है चिकू के पेड है, कोकोनट के ट्री है यह बहुत शौकिन थे, इनकी खुद की हेलिकॉप्टर थी वो भी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा जो सेकेंड हेलिकॉप्टर इदर उन्हें रखी हुई है यह थाना से 75 किलोमेटर है बुंबई से खाली 95 किलोमेटर है और नासिक से खाली 98 किलोमेटर है आजू बाजू बहुत बड़े-बड़े रिसौट है जैसे कमल फाम रिसोट है हजगरी रिसोट एक हंट्रेड एकर का रिसोट है तो आप इसको एक एगरो टूरिजम में कनवर्ट कर लोगों तो बैटी इंकम आपको चालू हो जाएगी आप यह सब आम के पेट देख सकते हो यह प्लस पॉइंट बताना यह भूल गया कि यह सब टेवलोप कर दी है आप सब देख रहे हो सब 20-25 साल जूने पेड़ है आम के चिकू के और रडी आप बेच सकते हो ऐसे आम है रिसेल प्रोपर्टी है सिंगल नाम है साथ बारा पे अब देख रहे है पूरा बंबई और नासी के बीच में आती है यह देखो हेलिकॉप्टर का जो पार्ट में ने बोला तो वो इन्होंने रखा हुआ है यह उपर पानी का टाकी यह स्टोरेज के लिए चोटा सा एक रूम बनाये हुआ इन्होंने क्या के स्टे करना तो कर सके इंटर्ण इसका डिस्ट टीवी का भी लगाये हुआ इन्होंने यह देखे कैसे मस्त नारेल के पेड रखाया है नीचे चुना लगाया हुआ है ताकि उपर कोई कीड़े चड़े नहीं यह चोटा सा एक घर उतके लुपने के लिए इन्होंने बनाये हुआ है ऐसी डैवलोप प्रॉपर्टिया बहुत कम मिलेगी आपको जिसको बारा महिना पानी है स्टेट हाइवे को बाजू में एकदम इसको जाने के लिए रस्ता में बना के दूँगा आपको थोड़ा और जगा लेना पड़ेगा उसके साथ में मैं आपको यह चेकर बता रहा हुआ हर एक पेड उन्होंने बहुत अच्छी तरह मैंटेन रखा हुआ है आम दिख रहे हैं आपको इसके अंदर पेड के उपर मिलेगा नहीं पूरा उन्होंने हर एक पेड को डीब इरिगीशन लाइण लगाए यह को लोकन के पाइप धीकथ रहे हैं उदर से वो जो पानी आ रहा है उदर से इन्होंने कनेकट करके खीचा है पानी और पूरी जगा को लोखन का पायप और डीप बिरिकेशन लाइन देके पूरी जगा को पानी देते यह देके लोखन κα़ पाईप यह जो आते हैं यह पूल का यह प्रेखो यह नदी अब गर्मी में आप देख सकते हैं अधर पानी रहता है कि पाईपलाइन धूर पानी खीचा है इन्हों ने आइए यह जो रोड हैliamo राइटनाव आते हैं मगर यह में पर्मिशन लेके गर्वर्वर्मेंट से गराम पंचाई से इधर एक बिरिज बना के आपको दूँगा ताकि आप जगा तक एंट्री कर सकते हैं बाकी राइटनाव अभी अगर मैं जगा दिखाऊंगा तो आपको यह इसके उपर से लेकर ज स्टैर केस चीजे बहुत बनाई हुए इन्होंने थोड़ा आगे वाले फार्मर से इनका नहीं जमा थोड़ा अन्बन हो गई थी तो वह इनको जगा नहीं दे रहे मगर मेरा अट्रा साल का इनसे रिलेशन है इधर के लोकल लोगों से तो वह में पूरा क्लियर करके दे रह है यह आप अग्रो टूरिजम में डाल सकते हो बी एन बी पे भी रेंट पे भी रेंटल करना शुरू कर दोगे अच्छा का सब आज कर ग्लास के बंगलोव अगरे बहुत अच्छे बन रहे है वह आप बनाके डाल दो तो पुब्लिक फूल आएगी इधर आज भी इनको विदावड रोड भी इसको बहुत अच्छी कीमत है और विदावड रोड भी लोग आते है इधर से लोगों को ऐसी चीज़ चाहिए जिदर डेवलोप फार्म है नदी हो बाजू में और मेरा तो हरदम कहना एक है यह बेस्ट इन्वेश्मेंट ओन अर्थी और वह भी एग्रिकल्चर लेंड टाइटल क्लियर मिल गई तो इसके जैसा कोई चीज नहीं है तो एक बार जरूर विजिट कीजिए शापूर तालुका में प्रॉपर्टी है एंक की